दाखिल खारिज करा लिए, म्यूटेशन करा लिए तो क्या होने वाला? कुछ नहीं होने वाला उससे। अगर आपका मान लेते हैं आप ये सोच रहे हैं कि मेरा म्यूटेशन हो हो गया है, करा लिए हैं, तो यहाँ पर जो है एक तरह से मेरे पास ये डॉक्यूमेंट आ गया, अब कोई कुछ नहीं कर सकता, तो ये गलत सोच रहे हैं आप। म्यूटेशन हो गया या दाखिल खारिज हो गया, उससे जो है अब कुछ नहीं होने वाला है, ये बात को आप समझ लें। देखें, जमीन जो है, जमीन से कर को वसूलने के लिए सरकार के द्वारा जो है, मतलब सरकार को तो पैसा चाहिए, आपका जमीन है लेकिन सरकार को टैक्स देना होगा, नहीं देंगे तो बड़ा समस्या उत्पन्न हो सकता है। तो सरकार के द्वारा जो है कर को वसूला जाता है और वसूलने के लिए बहुत सारे अधिकारी जो है वो तैनात किए जाते हैं। अब कहने का मतलब वो अधिकारी जो हो सकते हैं वो जिला राजस्व अधिकारी हो सकते हैं, ठीक है। ऐसा सरकार जो है एक तरह से पोस्ट बना दिया है कि अब सरकार को पैसा वसूलना है, पब्लिक से पैसा वसूलना है, उसमें किसी प्रकार की गड़बड़ी होगी, किसी प्रकार की त्रुटि होगी, कौन सुनेगा, कौन जिम्मेवारी लेगा? तो हम बताएंगे आपको कि जिला राजस्व जो अधिकारी है किस प्रकार का समस्या लेकर भी उनके पास आप जा सकते हैं। जिला के साथ साथ जो है अनुमंडल में भी अब देखा जाए तो अनुमंडल में भी जो है एक तरह से राजस्व के अधिकारी हैं, ठीक है, राजस्व अधिकारी हैं। अब ये अनुमंडल के बाद जो है अंचल स्तर पर भी जो है एक तरह से है ना अंचल राजस्व भी अधिकारी हैं, ये आप समझ लें। उसके बाद फिर कर्मचारी हैं, ठीक है, तो यानी उसके बाद जो उसके नीचे लेवल के मतलब कोई भी अधिकारी नहीं है। तो ये इन सभी का काम क्या है, जिला राजस्व अधिकारी हो, अनुमंडल राजस्व अधिकारी हो या अंचल राजस्व अधिकारी हो, सबका काम यही है कि आपसे जो है कर वसूलना है, आपका जो छोटा मोटा विवाद है उस विवाद को सुनना भी है। अगर किसी प्रकार का मान लेते हैं हम आपसे टैक्स ले रहे हैं, अधिकारी हैं, तो कम से कम लोग आपस में किसी कारणवश लड़ाई कर लिए या कोई डॉक्यूमेंट में फर्जीवाड़ा कर लिया, गलत तरीके से मोटेशन, मान लेते हैं जो राजस्व के अधिकारी हैं अंचल लेवल के, ठीक है, उनके पास भेजा जाता है मोटेशन कराने के लिए, अब दाखिल खारिज कराने के लिए गलत तरीके से कर दिया तो फिर अनुमंडल राजस्व अधिकारी उसको क्या करेंगे, खारिज कर देंगे। अब यहाँ पर जो राजस्व अधिकारी हैं वहाँ कोई गलत जमाबंदी करा लिया तो जिला राजस्व अधिकारी क्या है उसको खारिज कर देंगे। मोटेशन जो है जमाबंदी अगर हो गया है, बहुत पहले हो गया, गलत तरीके से हुआ तो उसको कैंसिल किया जा सकता है कि गलत जो है वहाँ पर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अब वो होगा कि अब उसका कोई शिकायत करेगा तभी तो उस पर कार्रवाई होगा, अब कोई शिकायत ही नहीं करेगा तो कार्रवाई क्या होगा। आज जो समस्या सवाल है कि जमीन पर डीसीएलआर के पास केस चल रहा है, तो ये डीसीएलआर जो पोस्ट है बहुत सारे राज्य में आप समझ सकते हैं, ये अनुमंडल राजस्व अधिकारी मतलब जो जिला और आपका जो अनुमंडल क्षेत्र है वहाँ उस लेवल के वो राजस्व अधिकारी हैं।
बहुत राज्य में डीसीएलआर का पोस्ट है, जिसमें जमीन खरीदा था उसमें फर्जी जमीन खरीद लिया, जिसका जमीन था उसने लेने के लिए केस किया था, उसका केस खारिज हो गया, डीसीएलआर ने फर्जी करार एक तरह से दे दिया। अब फैसला के तीन महीना बीत चुके हैं, क्या अब भी एडीएम के पास अप्लाई हो सकता है या उस जमीन पर जो है पर कम एक तरह से काम करने से अभी भी समस्या आ सकती है? जमीन अभी हमारे पास हमारे कब्जे में है, लेकिन फैसला के बाद जो है सीओ परेशान कर रहा है। नहीं, जब समय बीत गया तो फिर अब उसके बाद जो है वो, वो उस, उसका अपील नहीं किया तो अब अपना दावा पेश कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। प्रशासन को जो है आप आवेदन दे दीजिए और आपका क्षेत्र में क्या कंडीशन है मैं आपको एक सजेस्ट करूंगा। आप जिस राज्य से बिलोंग करते हैं, आप जो है जहां एडीएम बैठते हैं वहां जाइए, वहां किसी वकील से मिलिए और वहां स्पष्ट कर लीजिए कि आपका क्षेत्र का जो जजमेंट आपका डीसीएलआर का हुआ है वहां से आपका कितना टाइम पीरियड आपको आपके राज्य में मिला हुआ है, तो वो स्पष्ट हो जाएंगे। नहीं अगर वो जो है अपील में गया है तो उसके बाद फिर आपका वो जजमेंट एकदम से तय हो गया, उसके बाद आप उस पर अधिकार का दावा कर सकते हैं, कोई आपको दिक्कत नहीं कर रहा। देखिए सीओ के परेशान करने से आप उनको जजमेंट दिखाएं, सीओ मान लेते हैं परेशान कर रहे हैं तो उनको जाके बोलें कि आप अगर सिविल कोर्ट चलना चाहते हैं तो बताएं, हम आपका जो है एक तरह से फिर सिविल कोर्ट जाते हैं। अगर आप मान लेते हैं कि जो सर्कल ऑफिसर है वो परेशान कर रहे हैं, एक पक्षीय बात बोल रहे हैं, और आपका उससे जो ऊपर लेवल के अधिकारी हैं उनका अगर डिग्री हो जाता है, है ना, अब मान लेते हैं DCLR Court में जो है फर्जी करार जब दे दिया गया है तब उस केस में यहाँ पर परेशान करना तो सरासर गलत होगा। अगला सवाल है सर, मेरे दादाजी उन्नीस सौ चौरानवे में जमीन रजिस्ट्री करवाया लेकिन म्यूटेशन नहीं करवाया। अब जो जमीन है वो 2014 में किसी और को रजिस्ट्री कर दिया गया, उसका म्यूटेशन भी करवा लिया, अभी 2023 हो गया है, मैं उस जमीन पर दावा कर सकता हूँ, मेरे पास उस जमीन का नकल है, है ना। देखें सिर्फ यहाँ पर 1974 का जो रजिस्ट्री है, यहाँ पर सीधी सी बात है रजिस्ट्री है। अब उसमें अब क्या है, दूसरा आदमी उसको क्या किया, रजिस्ट्री करवा लिया, उसको पहले एक तो पहले वेरीफाई करवा लें, उसका नकल एक प्राप्त कर लें, वेरीफाई करवा लें। अब वही व्यक्ति जो विक्रेता है किसी दूसरे को वही जमीन बेच दिया है, तो अब आपको जो है इस 1974 को लेकर घूमने से अच्छा है आप सिविल कोर्ट में केस फाइल करेंगे। केस में आप जो नाम दर्ज करवाएंगे वो जमीन विक्रेता का जो बेचा है, जो ऐसा काम किया है, अब उसका बेटा बेचा पोता बेचा उससे मतलब नहीं, विक्रेता का नाम दर्ज होगा। जो विक्रेता पोता है तो पोता का नाम दर्ज होगा। दूसरा, यहाँ पर विक्रेता के अलावा जो इसको खरीदा है उसका भी नाम दर्ज होगा। देखें, एक बार जमीन की अगर रजिस्ट्री हो जाती है दोबारा बेचने का ही अधिकार नहीं है। तो विक्रेता ये करता है फर्जीवाड़ा, गलत करता है, तो इस तरह जो सेल डीड हो गया, तैयार हो गया, म्यूटेशन हो गया, दोनों को कैंसिल करने का आदेश जारी होगा और आपकी संपत्ति आपको वापस मिलेगी। देखें, ये कोई मतलब नहीं बनता है कि अगर किसी ने म्यूटेशन नहीं करवाया, ठीक है, वो उसकी बड़ी गलती है। देखें ये जो है, और लेकिन जब अगर जो सेल डीड है, आपके पास सेल डीड है, तो दोबारा उस जो व्यक्ति एक तरह से विक्रेता जो पहले बेच चुका है उसको दोबारा बेचने का कोई भी कानूनी अधिकार नहीं है। सवाल है कि सर मैं उड़ीसा से हूँ और जो हमारा ज़मीन है सर, उस पर सरकारी स्कूल बना दिया है, साठ साल हो गया। देखें, ज़मीन का कागजात है, ठीक है, ज़मीन का अगर आपके पास कागजात है, अब है कि आपके पक्ष के गवाह हैं, पक्ष के गवाह हैं, स्कूल बना दिया गया, मान लेते हैं कोई सरकारी प्रोजेक्ट अगर बन चुका है तो या तो हो सकता है कि आपके पूर्वज उसको दान किए होंगे। देखिए मामला आज का नहीं है और ग्रामीणों के द्वारा जब वेरीफाई किया जाएगा तो ग्रामीण अगर मान लेते हैं भी अगर आपके पक्ष नहीं खड़े होते हैं तो फिर आप ये जमीन हासिल नहीं कर पाएंगे। सरकार का प्रोजेक्ट कोई बनता है, देखें उसका एक तय समय सीमा है, साठ साल से सरकार का प्रोजेक्ट बना हुआ है और साठ साल बाद आप ये आके कहेंगे मेरे पास कागजात है, तो ये मान लेते हैं हो सकता है कि सरकार को दान में दिया हो गया, फिर भी आप कोर्ट जा सकते हैं, सिविल कोर्ट जा सकते हैं, आखिर ये जो है केस फाइल कर सकते हैं, अपना दस्तावेज लेकर सरकार के ऊपर केस फाइल होगा तो उसमें हो सकता है कि आपके पक्ष में फैसला हो, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा समस्या ये होता है कि जो एक तरह से ग्रामीणों से जब पूछा जाएगा तो अगर आपके पक्ष में वो ना बोलें, जैसे क्या होता है कि कोई भी पक्ष में ये अब जो ग्राम ग्राम के एक तरह से प्रधान है या जो भी हैं वो या सरपंच हैं, वो इस बात से मुकर जाते हैं, उनको लगता है कि नहीं इनकी जो कहानी है इनके पूर्वज दान में दिए थे, अब इनको लालच आ गया इस जमीन का। तो इस तरह के का मामला जो है सामने आता है। कहीं हर जगह जो जमीन स्कूल की जमीन है, कहीं ना कहीं जो जमींदार थे उनके द्वारा दान में दिया गया ताकि आसपास के मतलब जो गांव है वहाँ पर स्कूल बने और लोगों को उसका लाभ मिले, उनके बच्चों को उनका लाभ मिले। अब है कि सर मेरा जमीन है, घर मजरुआ है और ऑनलाइन रसीद कट रहा, मगर जो है कोई दूसरा पार्टी जो है यहाँ पर है ना हुक्मनामा दिखाकर जमीन कब्जा कर लेता लेना चाहता है, ठीक है, और ऑफिस लाइन रसीद भी जो है दिखा रहा है। देखें एक चीज आपको समझ लें, सबसे बड़ी बात यहाँ पर जो समझने वाली बात है, जानने वाली बात है कि गैर मजरुआ जमीन है तो ऐसा मतलब नहीं है कि उसका ऑनलाइन रसीद जो है एक तरह से नहीं कटेगा। अब गैर मजरुआ में क्या होता है, किसी के पास उसका खास होता है, किसी का उसके पास आम होता है, इसके अलावा भी बहुत सारे होते हैं। तो खास जिसको है इसका मतलब है कि सरकार के द्वारा है ना, सरकार के द्वारा जो है उसको बंदोबस्त कर दिया गया है।
अब यहाँ पर ये क्या होगा कि अब उसको बंदोबस्त किया तो वो अपना दे रहा है, उस जो है रेवेन्यू सरकार को दे रहा है, टैक्स दे रहा है। कल को फिर उसके ऊपर जो सरकार का जो भी निर्णय होगा वो डिपेंड करता है। तो यहाँ पर जो है, हाँ, लेकिन इसको खरीदना बेचना जो है वो गलत होगा। कोई इसको कब्जा भी करता है तो वो भी गलत होगा। उसके लिए भी आपका बस सिर्फ जो आप आपका जो ऑनलाइन रसीद कट रहा है, मतलब आप जो टैक्स दे रहे हैं, रेवेन्यू का नकल लेके आप अपना दावा पेश कर सकते हैं कि आपका एक तो पहले हो सकता है कि खतियान में दर्ज हो, ठीक है, या आपको जो एक तरह से जिला कलेक्टर के द्वारा बंदोबस्त कराया गया है तो बंदोबस्ती वाला वो कागजात होना चाहिए, या आपका कोई रसीद स्लिप जो है वो होना चाहिए, तो उसको लेकर भी आप अपना दावा जो है कानूनी तौर पर पेश कर सकते हैं। देखें, ऑफलाइन कोई दिखाने से ये सब करने से कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है, तो इसलिए दिखा रहा है ऑफलाइन तो पहले जाके कार्यालय में वेरीफाई कीजिए, रजिस्टर में वो दर्ज है कि नहीं है, सीधी सी बात है। सिर्फ एक स्लिप लेके हम उसमें लिखवा लेंगे प्लॉट को, अब वो सही है गलत है वो वेरीफाई करेंगे, उसके बाद ही कुछ उस पर कार्रवाई भी कर सकता है। अगला सवाल है, नमस्कार सर, मुझे एक जानकारी चाहिए सर, मामा ने माँ के नाम से कोर्ट से नोटिस भेजा, हम लोग रिसीव करके कोर्ट गए और कोर्ट में केस चल रहा है, मामा गवाही देने नहीं आ रहे थे, ग्यारह डेट हो चुका है। अग, हाँ, अलग से मामा के ऊपर पार्टीशन सूट कर सकते हैं, ठीक है, देखिए बिल्कुल कर सकते हैं। पार्टीशन सूट जो है ये तो अधिकार है। मान लेते हैं कि अगर आपकी माँ को, जो आपकी माँ है, ठीक है, आपकी जो माँ है, तो उस माँ को अगर उन अपने पिता के संपत्ति में संपत्ति में जो है अधिकार चाहिए तो अधिकार लेने से कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। वो आपकी माँ है और अपने पिता के संपत्ति में उनको अधिकार चाहिए, और वो अधिकार जो है अगर कोई ऐसा सोच रहा है कि वो अधिकार लेने से उनको कोई रोकेगा तो ये कतई संभव है ना, उनको कोई नहीं रोक सकता है। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।